नमस्कार साथियों आज मैं आया हूँ ननायनपूर पंप कैनाल जैसा कि कई दिनों से चर्चा चल रही है कोई साथी कह रहे थे कि पंप कैनाल चल रहा है कोई साथी कह रहे थे कि पंप कैनाल बंद है जैसा कि मैं बताया था कि जानवर मर रहे हैं पसुपक्षी मर रहे हैं अब तो किसान भी मरने के कगार पर आ गए हैं और यह निकमी सरकार पता नही कुमकरणी नीद में सोई है कौन सी बदरा किसान से सूख गई है और इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि दुर्भाग्य है क्या इसी निकम्मी सरकार हम लोगों को मिली है कहने पर इनलों को बहुत तकलिप होता है यह चुनाव हार गए है सांसदी का इससे बौखला कर कानपूर का बैराज को बान के रखे हैं यह लोग औ मैं यहां से एक चेतावनी भी दे रहा हूं कि और तालिस घंटा के अंदर अगर नहीं चलेगी तो धरना होने का काम होगा पड़े जोरों पर इसके लिए जिमवार अधिकारी होंगे यह सुन ले क्योंकि आप चुप बैठने की जुरूत नहीं है क्योंकि बहुत से किसान कई दिनों से परिसान किया है कि बिधायक जी क्या कर रहे हैं क्या कर रहे हैं अगर हमको बिधायक ही मानते हैं अपना तो उनके लिए मनोज जो भी करना पड़ेगा करने के लिए तयार है इसलिए मैंने कहा कि आप लोगों को भी दिखाने का काम कर दूं कि एक भी मोटर नह चल जाती तो जानवर नहीं मरते अगर हमारे पिया जो नरसरी डाले है धांका वो नरसरी भी खराब नहीं होती कल आप लोग देखे होंगे नरसरी में मैं गया था जो वहां पर दरार फटी है उनलों का बीच सूखरा है लोग परिसान है और गुहार लगाए इसलिए मैं आ ज बेजने का काम करूंगा और कल कहूंगा उनसे नहीं होगा तो 48 घंटा के अंदर इसको देखने के बाद बहुत से साथी कहेंगे लब चला वाला है यह से तो उनके विधाय की पहुंच गई लहां उससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिन मैं जा कि देखूंगा कि स बाद पाला है whipping जा कि दुट मैं लेकिन लग यहां झाला है